मैं पूछना चाहता हूं सरकार से, केंद्र सरकार से, यानी कि अश्विनी वैष्णव हो या फिर नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री साहब हों, जनधन योजना में तो आपने पंद्रह लाख रुपए नहीं दिए, लेकिन वो मृत परिवार यानी कि उड़ीसा बालासोर में जो रेलवे घटनाएं हुई हैं, शायद उसमें आपको पीड़ित परिवार को मदद करके, आर्थिक मदद करके शायद दुखों को थोड़ा कम किया जा सकता है। हालांकि मैं उनका भाई नहीं लौटा सकता हूँ, मैं उनके बेटे को नहीं लौटा सकता हूँ, उनके मैं बच्चे को नहीं लौटा सकता हूँ, उनके दुख दर्द में मैं मरहम नहीं बन सकता हूँ। लेकिन हमारी एक राय है कि अगर रेलवे दुर्घटना में उनकी मृत्यु हुई है तो शायद आप भी उन्हें सहयोग करें, मदद करें। हालांकि विराट कोहली जी ने, यानी कि भारत के क्रिकेटर है विराट कोहली जी ने, विराट कोहली ने कम से कम तीस करोड़ रुपए देने का काम किया, दिया भी उन्होंने। हालांकि वो मामले अब वो पैसे शॉर्टकट तरीके से उनके पास जाते हैं पीड़ित परिवार की तरफ, या फिर बीस तरीके के रास्ते से जा सकते हैं। हालांकि विराट कोहली ने अगर तीस करोड़ रुपए दिए हैं, मैं उन्हें पंद्रह लाख से अगर डिवाइड करता हूं तो कम से कम दो सौ परिवार का भरण पोषण हो सकता है पंद्रह लाख के हिसाब से, मुआवजा की तरफ से। तो केंद्र में आपकी सरकार है, क्या आप पंद्रह पंद्रह लाख रुपए एक परिवार को नहीं दे सकते हैं? लेकिन हाँ, एक शर्त और हमारी है कि पंद्रह लाख रुपए के साथ साथ एक सरकारी नौकरी भी उन्हें दिया जाए, तब शायद उस परिवार को भलाई हो सकते हैं, उस परिवार का दुख थोड़ा कम हो सकता है। माफ़ कीजिएगा, मैं माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ा कड़वा बोलता हूँ, सत्य बोलता बोल सकता हूँ और बोलूँगा, लेकिन मैं उस पीड़ित परिवार के भाई को नहीं लौटा सकता, उसके बच्चे को नहीं लौटा सकता, उसके बेटे को नहीं लौटा सकता, जिसके बेटे का अपना पिता का सर उठ गया होगा, जिसके पिता से अपने बेटे का सर उठ गया होगा, जिसकी माँ ने अपना बेटा खोया होगा, जिसकी बहन ने अपने भाई खोया होगा, उन पर क्या बीत रही होगी जनाब, थोड़ा सोचिए। फोटो खिंचवाने से, लोर बहाने से, भौकार पा के रोने से कोई फायदा नहीं होता है। अगली कदम आपकी क्या होगी मैं देखना चाहता हूं। हालांकि मैं बिहार बिहार सरकार को भी कहना चाहूँगा कि आपके बिहार में भी कुछ नवादा ज़िले से कुछ अजीत मांझी, गौतम पासवान, रामचंद्र पासवान और अशोक यादव, राजीव यादव, न जाने कौन कौन से लोग हैं, ब्रज ब्रजभूषण तिवारी, कौन कौन से लोग इस घटनाएं में शामिल हैं और वह इस दुनिया में नहीं है। बहुत सारे लोगों को जांच है। हालांकि सरकार को मैं देखा कि 300 लोगों की पुष्टि की गई है कि 300 लोगों को मृत पाने की संभावना है, हालांकि जिनका टिकट कंफर्म था।
एक हज़ार से लोग वहाँ पर पार हैं जनाब, एक हज़ार से लोग अधिक मृत हैं, उनकी भी तो जांच होना चाहिए। कुछ डेड बॉडी को छुपाए भी गए हैं, क्यों? मुआवजा देने से डर लगती है क्या आपको? लेकिन एक कड़वा सत्य है, मैं आपको बता दिया और मैं अपने रख दिया। हालांकि सोचने वाली बात यह है कि बिहार, यूपी, झारखंड से लेकर भारत के तमाम जगहों के लोग उस घटना में शामिल हैं, जिन्होंने अपना भाई को खोया, परिवार को खोया। उस परिवार के लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन मैं सरकार से यही अनुरोध करना चाहूँगा कि जो कुछ काम करने वाले नहीं थे उसको कम से कम पन्द्रह लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए और एक एक सरकारी नौकरी दिया जाए। अगर जो सर्विसमैन हैं तो उनको नौकरी के हिसाब से पैसा जोड़ कर दिया जाए, जिनकी भी उनके उम्र के हिसाब से जोड़ कर पैसा दिया जाए और एक सरकारी नौकरी दिया जाए, तब शायद आपके माथे पर से टीका हट सकता है। हालांकि पीड़ित परिवार को मैं देखता हूं कि जब मुआवजा देने की जब बात आती है सामने तो पीड़ित परिवार बड़ा आराम से सहम जाते हैं और सोचते हैं कि मुआवजा हमें भी मिल जाएगी। लेकिन उस पीड़ित परिवार को ये मालूम नहीं है कि आप अपने घर के, आपके अपने बच्चे को जो खोए हैं, बेटी को खोए हैं, बेटा को खोए हैं, किसी भी परिवार को आप अगर खोए हैं तो उनका पोस्टमार्टम कराने से आप न चूकें। मैं एक बहुत बड़ा कड़वा सलाह आपको दे रहा हूं कि पोस्टमार्टम कराने से आप न चूकें, क्योंकि पोस्टमार्टम कराने से ये मालूम होगा कि शायद आपका भी बेटा, आपका भी बच्चा वही रेल दुर्घटनाग्रस्त में मारा गया हो। अगर आप पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं कराते हैं, रिपोर्ट नहीं कराते हैं, आपके पास कोई सबूत नहीं होगा, आप सरकार से नहीं लड़ सकते हैं, आप सरकार से मुआवजा नहीं ले सकते हैं। आज मैं किसी का प्रचार प्रसार प्रमोशन नहीं करने आया हूँ। आज बहुत मुझे तकलीफ हुई, मैं हालांकि बोलना नहीं चाह रहा था, लेकिन मैं बोलूँगा तो फिर कड़वा ही बोलूँगा, लेकिन कड़वा सत्य बोलूँगा जी। उड़ीसा में हुए रेल हादसे मामले में बालासोर में लगभग एक हज़ार प्लस लोगों का मृत होने की शंका जताई जा रही है, जो कि आठ सौ लोग मृत पाए गए हैं, लेकिन तीन सौ लोगों की पुष्टि की जाती है। लेकिन सोचने वाली बात यह है केंद्र सरकार के लिए, मैं ना केंद्र सरकार, ना बीजेपी, ना आरजेडी, मैं कोई जेडीयू और मैं किसी पार्टी पौआ का बात करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मैं नेता नहीं हूँ। मैं एक पत्रकारिता के नाते मैं अपना एक सवाल को रखने आया हूँ। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि 300 लोग मरने की संभावना है, लेकिन आपके नवादा जिला में थोड़ा मैं लिस्ट दिखाना चाहूँगा कि हमारे नवादा जिला से कुछ लोग के मृत होने की संभावना है, जो कि नवादा से लगभग तीन लोगों की मृत होने की संभावना है। गौतम मांझी, दीपक मुसहर और अजीत कुमार नामक व्यक्ति जो हैं, ये इनकी मृत्यु होने की संभावना घोषणा की गई है और छः लोग लगभग लगभग अभी घायल हैं, लेकिन अब इनका क्या हुआ नहीं हुआ अभी मुझे मालूम नहीं है। झारखंड से <clears throat> ब्रजकिशोर पांडे, रोहित तिवारी, गौतम यादव, नंदू यादव और रामकिशोर पासवान, यानी कि लगभग लगभग बहुत सारे लोग बिहार के और झारखंड के, यूपी के लोग घायल हैं, कुछ मृत भी हो गए हैं। <clears throat> लगभग <clears throat> एक हज़ार लोगों की मृत होने की संभावना है। अब सरकार इस पर चुप्पी साध कर बैठी हुई है। हालांकि सोचने वाली बात यह है कि यूपी में सूरजभान सिंह, न जाने अरविंद और न जाने कौन कौन से लोग, मतलब कि बहुत सारे लोग, ना मैं किसी आज जात पात पर बात करने आया हूँ, ना किसी समाज किसी धर्म का बात करने आया हूँ, ना किसी का प्रमोशन करने वाला हूँ। बिहार, यूपी, झारखंड, चाहे तमाम देश के इतने जितने भी मृत परिवार हैं, उनके साथ हमारी संवेदनाएं हैं। लेकिन मैं उनके लिए एक सवाल करना चाहता हूं सरकार से, खास करके केंद्र सरकार से, कि कुछ झोला छाप भेड़िया मीडिए दिखाते नहीं हैं सच्ची घटनाओं को, चाहे वो बिहार की घटना हो, चाहे यूपी की हो, चाहे आंध्र प्रदेश की हो, चाहे उत्तर प्रदेश की हो, कोई घटना को कोई नहीं दिखा रहा है। सिर्फ ये बता रहे हैं रेल हादसा हुआ। अरे भाई, रेल हादसा तो हम भी जानते हैं कि रेल हादसा हुआ, लेकिन वो मृत परिवार हैं, उनको मुआवजा कौन दिलाएगा? उन्हें मुआवजा कौन दिलाएगा? अब मैं उसी मुद्दे पर बात करने आया हूं कि हादसे होते रहते हैं, घटनाएं होती रहती है। हालांकि उस पीड़ित परिवार को ना मैं भाई लौटा सकता हूं, ना किसी का बहन लौटा सकता हूं, ना मैं किसी के बच्चे लौटा सकता हूं। लेकिन याद कीजिए, किसी बच्चे ने अपने पिता को खोया है, किसी पिता ने अपने माँ को खोया है, किसी पत्नी ने अपने पति को खोया है, उसे कौन लौटा सकता है? लेकिन हाँ, एक सवाल है हमारे सरकार से, एक छोटा सा सवाल है कि आज वो जहाँ भी हैं उनके लिए हम कुछ कर नहीं सकते हैं, लेकिन उन्हें आर्थिक मदद पहुंचाकर शायद उनके दुखों को कम किया जा सकता है। अब उनके दुखों को कैसे कम किया जा सकता है, मैं बता सकता हूं आपको कि सरकार की योजना थी आ, मोदी जी की, लेकिन आ, <clears throat> वो पूरा नहीं कर पाए, जनधन योजना, यानी कि पन्द्रह लाख रुपए हर एक लोगों के खाते में जाएंगे, लेकिन वो खाते में आप पैसा नहीं दिए। हालांकि मैं आपका घेराव नहीं कर रहा हूँ, एक सलाह दे रहा हूँ कि आपने पन्द्रह लाख रुपया तो आपने किसी खाते में दिया नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ श्रीमान, मैं आपसे आग्रह करना चाहूँगा कि पंद्रह लाख रुपए अगर उस पीड़ित परिवार को जो आज इस दुनिया में नहीं है, अपने माँ को खो दिए, अपने पिता को खो दिए, अपने भाई को खो दिए, अपने बहन को खो दिए, अपने बच्चों को खो दिए, अपने बीवी को खो दिए, आज इस दुनिया में वो नहीं है, शायद उन्हें पंद्रह लाख रुपया देकर आप बहुत बड़ा एहसान कर सकते हैं। लेकिन हमारी मांग सिर्फ इतनी ही नहीं है उस पीड़ित परिवार के लिए, चाहे जो भी मृत परिवार है उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि पंद्रह लाख रुपया उन्हें नगद दिया जाए और पंद्रह लाख के बाद एक एक नौकरी उस घर में अगर दिया जाए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तो शायद उस परिवार के लिए कुछ रहम हो सकती है। सरकार से मैं आग्रह करना चाहता हूं कि बहुत सारे आरोप प्रत्यारोप लगते रहते हैं, लोग लगाते भी हैं, लोग कहते भी हैं, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये हुआ कि बहुत सारे लोग न्यूज़ बना रहे हैं, बहुत सारे लोग को मैं देखा कि यहाँ पे इतना घटना हो गया, यहाँ पे ऐसे है, वहाँ पे वैसे है, यहाँ पे पड़ा हुआ है।
तीस करोड़ तीस करोड़ विराट कोहली दिया।
तो सभी लोग न्यूज़ ही सिर्फ बता बनाने में है कि यहाँ घटनाएं हुई, ऐसे गाड़ी पलटी, वैसे गाड़ी पलटी, बहुत सारे लोग दिखाते हैं। लेकिन लोगों ने ये बात क्यों नहीं कहा कि अभी इस परिवार के लिए हो क्या सकता है, इनके लिए मैं क्या करूं, इनके लिए मैं कौन से कदम उठाऊं ताकि इनके दुखों को पहाड़ जो हैं कम हो सके। हमारे मन में भी ख्याल आया, मैंने भी सोचा कि सरकार से मैं थोड़ा सा मांग कर लूं। तो मैं सरकार से यही मांग करना चाहूँगा <clears throat> कि जो भी रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव जी जो कि रेल मंत्री हैं, सरकार में हैं और उनकी सरकार भी है केंद्र में मोदी जी की, तो क्यों नहीं अश्विनी वैष्णव जी उस पीड़ित परिवार को मदद करते हैं। मैं पंद्रह लाख उनके लिए मांग किया कि जो कुछ नहीं करते हैं, जो बेरोजगार होंगे, उसमें न जाने कितने बेरोजगार उसमें मर गए होंगे। <coughs> लेकिन कुछ ऐसे ही परिवार हैं जो कि सालाना के एक लाख बीस हजार रुपये वो कमाते थे, जिनकी उम्र, थोड़ा सा मोबाइल लाइए, सालाना एक लाख बीस हजार रुपये वो कमाते थे, सारे आ, खाना पीना से लेकर सब छोड़कर मजदूरी करते थे बाहर में, जिनकी सालाना
विराट कोहली तीस करोड़ रुपया दिया।
जिनकी सालाना लगभग एक लाख बीस हजार रुपये थी और उम्र उनकी कितनी है, उम्र है अट्ठाईस बरस। आप जान लीजिए कि नौकरी होती है तो साठ बरस की होती है किसी की भी, साठ बरस की नौकरी में कितने लोग कमाते हैं, तो अट्ठाईस बरस उनकी उम्र मान के चलिए तीस बरस उम्र उनकी हुई, तो तीस बरस में कम से कम तीस पैंतीस लाख रुपया वो कमाते हैं। क्या सरकार देगी पचास लाख रुपया उनको मुआवजा? क्या सरकार उन्हें देगी नौकरी? नहीं देंगे आप।
तो सिर्फ वहाँ पर आंसू चुआने से, लोर पोंछने से नहीं होंगे। वो जितने भी परिवार, पीड़ित परिवार मरे हैं, उनके लिए आप मुआवजा अगर देते हैं, ऊंची मुआवजा देते हैं, तो शायद परिवार का पीड़ा थोड़ा कम हो सकता है। लेकिन मैं उस परिवार के लिए, मैं उसका भाई नहीं लौटा सकता हूँ, उसका पति नहीं लौटा सकता हूँ, उसका बेटा नहीं लौटा सकता हूँ। मैं एक अपना राय रख रहा हूँ। हालांकि पीड़ित परिवार जो भी हैं, वो, वो जो देखते हैं, वो हालांकि पीड़ित परिवार को मैं देखता हूँ कि जब मुआवजा देने की जब बात आती है सामने, तो पीड़ित परिवार बड़ा आराम से सहम जाते हैं और सोचते हैं कि अब मुआवजा हमें भी मिल जाएगी। लेकिन उस पीड़ित परिवार को ये मालूम नहीं है कि आप अपने घर के, आपके अपने बच्चे को जो खोए हैं, बेटी को खोए हैं, बेटा को खोए हैं, किसी भी परिवार को आप अगर खोए हैं तो उनका पोस्टमार्टम कराने से आप न चूकें। मैं एक बहुत बड़ा कड़वा सलाह आपको दे रहा हूं कि पोस्टमार्टम कराने से आप न चूकें, क्योंकि पोस्टमार्टम कराने से ये मालूम होगा कि शायद आपका भी बेटा, आपका भी बच्चा वही रेल दुर्घटनाग्रस्त में मारा गया हो। अगर आप पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं कराते हैं, रिपोर्ट नहीं कराते हैं, आपके पास कोई सबूत नहीं होगा, आप सरकार से नहीं लड़ सकते हैं, आप सरकार से मुआवजा नहीं ले सकते हैं। तो अपने जो भी परिवार पीड़ित बच्चे, जिनके भी परिवार हों, उनका शिनाख्त पोस्टमार्टम जरूर कराएं, ताकि सरकार के पास सबूत पेश करने का आपके पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। हालांकि बहुत सारे डेड बॉडी को छुपाए भी गए हैं कि इतना ही लोग मृत हुए हैं, लेकिन नहीं, मैं जिस तरीके से देखा बोरे में आलू के बोरे की तरह मृत बॉडी को फेंका जा रहा था, बड़ा शर्म की बात है। क्या उनके लिए आपके पास समय नहीं था? अश्विनी वैष्णव जी, रेल मंत्री जी, आप जाकर वहाँ पर सिर्फ रो कर दिखाते हैं, रो कर दिखाने से नहीं होंगे। अगर रेल दुर्घटना हुई है उसका जिम्मेवार कौन है? आपके रेल पर जाएंगे, स्टेशन पर जाएंगे तो स्टेशन मास्टर सोया हुआ रहता है, वो चाहे पाँच बजे सुबह हो, चाहे सात बजे सुबह हो, चाहे बारह बजे दोपहर हो, सोया हुआ रहता है। आपके जो रेल में, ट्रेन में जो पीछे झंडी दिखाने वाले होते हैं, वो भी नींद की फराटे भरते रहते हैं, वो भी झंडी उंडी दिखाते नहीं हैं। बहुत जगह ऐसा देखा गया है, जो कि ऑन कैमरा आपको लोग नहीं दिखाए होंगे, बात अलग है। लेकिन <clears throat> मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि पहले कभी, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ जो पहले कभी रेल दुर्घटना हुई थी, हालांकि सीबीआई जांच की मांग कभी नहीं हुई थी, लेकिन आज क्या जरूरत पड़ गई कि सीबीआई जांच की मांग की आवश्यकता आपको हो? क्या इसके पीछे सरकार की साजिश है? क्या सरकार इसके पीछे साजिश की है? अगर साजिश आप नहीं किए हैं, चाहे जो भी है, मैं नहीं जानता हूँ, मैं साजिश भी नहीं जानता हूँ कौन किया है नहीं किया है। हालांकि रेल है, दुर्घटना हो सकती है, लेकिन परिवार की संवेदनाएं और दुख पीड़ित परिवार को एक नौकरी देने में, एक सहयोग करने में क्या दिक्कत हो, होती है? मैं बिहार से लेकर भारत के सभी नेतागण से मैं अनुरोध करना चाहता हूं <clears throat> कि सिर्फ आंसू गिराने से आपके काम नहीं चलेंगे, संवेदनाएं व्यक्त करने से काम नहीं चलेंगे। उस पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने में आप काम दें। न्याय क्या दिलाएंगे आप? उस पीड़ित परिवार को कम से कम पंद्रह लाख रुपया, एक कम से कम मैं रकम बता रहा हूं कि पंद्रह लाख रुपए की मदद की जाए और एक एक नौकरी, सरकारी नौकरी रेलवे की, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी दिया जाए, तो शायद उस पीड़ित परिवार का दुख हम लोग कम कर सकते हैं। हमारे पास यही रास्ते थे, मैं यही अपना राय रखा। हालांकि ये कड़वा है बड़ा, लेकिन ये सत्य है। कुछ भाई लोग ने हमारे हमारे लिए पोस्ट किए कि भैया आप उड़ीसा रेलवे पर कब न्यूज़ बनाएंगे, तो हमारी राय भाई यही थी। मैं रखता हूँ बात, थोड़ा सा डंके के चोट पर रख देता हूँ, थोड़ा जिनको चुभा, लेकिन मैं उस पीड़ित परिवार के साथ में हूँ। जो भी पीड़ित परिवार हों, चाहे हमारे नवादा जिला के हों, चाहे शेखपुरा जिला से हों, चाहे हमारे औरंगाबाद, चाहे गया, मैंने बिहार यूपी कहीं के भी लोग हों, उनके साथ मैं हूँ। क्या केंद्र सरकार देगी पंद्रह पंद्रह लाख रुपया सभी लोगों को? अगर आप देते हैं तो बहुत आपका मैं एहसानमंद रहूँगा, मैं आपका ज़िंदगी भर सलामी ठोकूंगा। एक बिहार के आ, तो नहीं, बिहार बिहार के लोग, एक बिहार का छोटी सी घटना हो जाती है, एक दारू पी के लोग मर जाता है, उसकी पाँच लाख मुआवजा की मांग करते हैं लोग। लेकिन आपके केंद्र में, आपके रेलवे एक्सीडेंट में जो मारे गए हैं, उनके लिए कौन मुआवजा देगा सर? विराट कोहली भारत के एक क्रिकेटर हैं, युवा क्रिकेटर हैं विराट कोहली जी। विराट कोहली ने तीस करोड़ रुपए फंडिंग किया है, जो कि मृत परिवार के लिए। आप ना जाने वो फंडिंग उनके पास पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते हैं। हालांकि विराट कोहली जब तीस करोड़ रुपए दे सकते हैं, उसका भी आप गुना भागा कर लीजिएगा तो शायद दो सौ परिवार के लिए पंद्रह लाख रुपए के हिसाब से उन्होंने मदद कर दिया। विराट कोहली जब तीस करोड़ की मदद कर सकते हैं, दो सौ लोगों को पैसा पहुंचा सकते हैं पंद्रह लाख के हिसाब से, तो केंद्र सरकार यानी कि सरकार ही आप बैठे हुए हैं, क्या आपके पास नहीं हो सकते हैं कि आठ सौ और एक हज़ार परिवार को आप पंद्रह लाख रुपए देकर मुआवजा और एक एक सरकारी नौकरी देकर अपने माथे का टीका का कलंक हटा सकते हैं? मैं कोई नेतागिरी की बात नहीं करना चाहता हूं। हालांकि मैं वहां देखा कि बहुत सारे लोग अपने फ़ोटो खिंचवाने में वहां व्यस्त थे, पब्लिसिटी करने में व्यस्त थे, तो बहुत मुझे ये भी लगा कि लोग ये दिखा रहे हैं कि घटना यहाँ हुई, यहाँ पे ऐसे हुई, ऐसे ट्रेन पलटी थी, वैसे हुई थी। मैं वो सब नहीं जानना चाहता हूँ। <clears throat> मैं उस पीड़ित परिवार के लिए आपसे आजीवन बोलता रहूँगा और बोलूँगा।
उस पीड़ित परिवार को कम से कम पन्द्रह लाख रुपए दिए जाए, एक एक सरकारी नौकरी दिए जाए। और अगर जो सर्विसमैन हैं, जो हमारे जो ही भाई हैं, उसमें कोई एक आर्मी का जवान भी सुनने में आ रहा है कि एक आर्मी का जवान, एक आर्मी का जवान सुनने में आया है, बाकी और सारे जो भी होंगे, बहुत सारे सर्विसमैन हैं। मैं सर्विसमैन के लिए मांग करना चाहूँगा कि जो भी अगर नौकरी करने वाले हैं, जिनकी सैलरी पचास हज़ार से एक लाख रुपए है, और जी उम्र के हिसाब से उनकी नौकरी कब तक थी, उस तरीके से मुआवजा उनको जोड़ कर दिया जाए। अगर तीस बरस उनका एज है, एक लाख पेमेंट है उनका, तो कम से कम उनका उम्र भर का मुआवजा दिया जाए, तब शायद सरकार उस पीड़ित परिवार के लिए दुख सुख हर सकती है। बाकी आंसू गिराने से, आंसू बहाने से, दिखाने से नहीं होता है साहब। थोड़े कड़वे हैं, मैं सब बोल, लेकिन जो ही मैं बात बोल रहा हूँ सच्चाई के साथ आपको बोल रहा हूँ। अब भाई हमारे सुनने चाह रहे थे कि तबाही क्या बोलता है, तो भाई हम यही बोलेंगे उस पीड़ित परिवार के लिए केंद्र सरकार मुआवजा का प्रावधान करे और प्रबंध करके करते हुए जितने भी हमारे भाई इस घटना में घायल हुए हैं, मृत हुए हैं, चाहे कुछ बहनें भी मृत हुई हैं, मैं उस परिवार के लिए हमेशा लड़ूंगा। <coughs> लेकिन उस परिवार के लिए, उस परिवार के लिए सरकार को सोचनी होगी, सरकार को ये भी सोचनी होगी कि उस परिवार का भरण पोषण करने वाला कौन था। अगर एक आदमी पर दो आदमी डिपेंड होंगे, दस आदमी डिपेंड होंगे, उन्हीं से उनका रोजी रोटी या फिर पेट चलता होगा, तो फिर उस हिसाब से उनको पैसे देने होंगे। मैं सिर्फ उनके मुआवजा के लिए मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि अब उन्हें मैं लौटा नहीं सकता हूँ, वापस ला नहीं सकता हूँ। तो उस पीड़ित परिवार के लिए कम से कम पन्द्रह लाख रुपए आप भुगतान करें, अब एक एक सरकारी नौकरी भुगतान करें, ताकि एक ज़िंदगी में आपका इतिहास बन जाए, लकीर बन जाए कि हाँ आपने ऐसा किया। बाकी बीजेपी की सरकार है केंद्र में, अश्विनी वैष्णव जो हैं, अश्विनी वैष्णव रेल मंत्री जी हैं भारत के, अश्विनी वैष्णव जी को चा, चाहिए कि वो ऐसे वैसे स्टेशन मास्टर जो कि इंटरलॉकिंग से लेकर हर एक चीज़ वहाँ पर जो गलती करते हैं, चाहे स्टेशन पर निगरानी रखने की ज़रूरत है। फिलहाल इतना ही। आपका भाई chhotutabahi.